आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, चलिए देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। In a group of 240 students, 20 opt for history, 200 sorry, 200 opt for history, 90 opt for geography. If 20 students do not opt for history as well as geography, right, यानी कि 20 students कुछ भी नहीं ऑप्ट कर रहे हैं, then how many students opt for both the subjects, history and geography, right? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, हमें बताना है इसको सॉल्व करके कैसे सॉल्व होगा। तो देखिए, इसको समझने के लिए इट इज़ ऑलवेज बेटर कि आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए एक वेन डायग्राम, है ना, वेन डायग्राम बना लें। तो मैं यहाँ पे देखिए अब वेन डायग्राम बनाने जा रहा हूँ। Okay, this is our Venn diagram, है ना। तो मैं history students को ग्रीन से शो कर देता हूँ, राइट, एंड Geography students को रेड से शो कर देता हूँ। Geography थोड़े कम है ना, तो ऐसे शो कर देते हैं। ओके, अच्छा, ये बाहर का जो एरिया है, है ना, ये कितना है? ये वो लोग हैं जिन्होंने ना तो history लिया है, दिस इज history, ना तो इन लोगों ने history लिया है, ना ही इन लोगों ने Geography लिया है, है ना। तो ये लोग कितने हैं टोटल? इसको मैं, इन लोगों को मैं देखिए पर्पल से दिखा दे रहा हूँ, ये लोग हैं टोटल 20, है ना। अच्छा, बाहर के एरिया को क्या बोलते हैं? 1 minus N of A union B, है ना, यही बोलते हैं। चलिए हम उस पर अभी फोकस कर लेंगे क्या बोला जाता है। ओके, तो टोटल जो बॉक्स के अंदर लोग हैं वो हैं, टोटल लोग जो बॉक्स के अंदर हैं दे आर 240, है ना। हमें पता है टोटल लोग बॉक्स के अंदर 240 हैं। ये 1 नहीं है, सॉरी, ये 240 होगा, है ना, प्रोबेबिलिटी में 1 होता है, यहाँ पे 240 होगा, है ना। टोटल लोग हमें पता है 240 हैं। History कितने ने लिया है? 200 ने, है ना। और Geography कितनों ने लिया है? 90 ने, है ना। तो अब चलिए हम लोग ये देखने की कोशिश करते हैं क्या-क्या हमें पता है। हमें पता है N of H is equal to 200, uh, sorry, N of G is equal to 90, history में ग्रीन से दिखा रहा हूँ ना, N of H is equal to 200। और हमें एक चीज़ और पता है, क्या पता है? वो हमें पता है कि 240, uh, I am sorry, 240 minus N of A union B is equal to 20। 20 लोग हैं जिन्होंने कुछ भी नहीं लिया, है ना। देखिए ए यूनियन बी क्या होता है, ये पूरा अंदर का हिस्सा है ना।
ये पूरा अंदर का हिस्सा ए यूनियन बी है। और जब हम इसे 240 से माइनस करेंगे तो हमें ये बाहर का हिस्सा मिल जाएगा, जो कि 20 है हमारा, right. So this is how you understand this question. तो यहाँ से देखिए हमें ए यूनियन बी मिल जाएगा, ये ए यूनियन बी यहाँ से हमें मिल जाएगा, और वो कितना आ रहा है कैलकुलेट कर लेते हैं। It implies N of A union B is equal to 220, है ना। अब हमें एक फॉर्मूला मालूम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, वो होता है N of A union B, है ना, is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection B. यही N of A intersection B हमें निकालना है, है ना, यही हमें निकालना है, राइट। तो इस केस में ए हमारा एच है और बी हमारा जी है, है ना। तो चलिए सॉल्व करते हैं, लेट अस सॉल्व नाउ। तो N of A union B हमें पता है कितना आ रहा है, पर्पल में लिखा है ना, 220 is equal to N of A यानी कि N of H plus N of B यानी कि, wait a minute, N of B यानी कि एन ऑफ जी माइनस हमारा answer N of A intersection B, जिन्होंने दोनों ले रखा है, राइट। तो यहाँ से N of A intersection B क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, एन एच कितना है हमारा, चलिए अब कैलकुलेट कर रहे हैं हम, है ना, 200 प्लस 90 माइनस 220, यानी कि कितने लोग हो गए, 290 माइनस 220 यानी 70, है ना। तो इसका मतलब 70 लोग हैं जिन्होंने दोनों ले रखा है। तो ऑप्शन में देखते हैं, देखिए ऑप्शन नंबर 1 लिखा हुआ है 70, इसका मतलब option number 1 is the correct option, right. 70 हमारा आंसर होगा, है ना। So this is how you do this question. बहुत मुश्किल नहीं है ये क्वेश्चन, है ना, बस आपको वेन डायग्राम बनाने से थोड़ा आसान हो जाता है समझना, otherwise this is really easy. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।